हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का IAS PSC SOLUTION में। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया आज, बहुत देर से आप लोग इंतजार कर रहे थे। आज इंटरनेट ने भी कोई साथ नहीं दिया है तो इसी कारण से थोड़ा लेट भी हुआ। तो आज हमारा General Science का सेट नंबर सेवन है, ठीक है, सेट नंबर सेवन है। इससे पहले छह सेट मैं करा चुका हूं आप लोगों को और मैंने बताया है कि दो हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट ये एक एक करके मैं लेकर के आऊंगा। प्रत्येक सेट में पचास क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रहा हूं, एक्सप्लेन के साथ करा रहा हूं। और जैसा कि आपको पता है कि BPSC में इसका वेटेज दिन प्रतिदिन बहुत ज्यादा बढ़ गया है। अभी जो है लगभग आपको मान करके चलना है कि तीस से पैंतीस क्वेश्चन आपसे Science से पूछे ही जाएंगे, तो इसीलिए Science का सेपरेट वीडियो लाया जा रहा है आप लोगों के लिए। तो जितना हो सके सभी को गुड इवनिंग, वेलकम, नमस्ते। जितना हो सके अपने सभी साथियों के साथ इसे शेयर जरूर कर दीजिए, फटाफट इसे शेयर कर दीजिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सभी पीडीएफ साथ ही डेली करंट अफेयर वहां पर पोस्ट किए जाते हैं। चलिए हम लोग शुरू करेंगे। अब यह रहा आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, जीवन की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? कहा जा रहा है कि जीवन की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? मिसोजोइक, डिवोनियन, सेनोजोइक या प्री कैम्ब्रियन काल में? बताइए। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। डी जो भी स्टूडेंट कर रहे हैं प्री कैम्ब्रियन काल, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। आपको बता दूं कि पृथ्वी के भूगर्भिक इतिहास के मुख्यतः भूगर्भिक इतिहास को मुख्य रूप से या पृथ्वी के इतिहास को साफ साफ कहे तो चार भागों में हमने डिवाइड कर दिया है, ठीक है। एक हमने डिवाइड किया है प्री कैम्ब्रियन काल, इसको प्री कैम्ब्रियन महाकल्प भी कहा जाता है। पृथ्वी के जन्म से पचास करोड़ वर्ष तक, ठीक है, पृथ्वी के जन्म से, ठीक है, पृथ्वी के जन्म से पचास करोड़, पचास करोड़ वर्ष तक, ठीक है, पचास करोड़ वर्ष तक, पृथ्वी के जन्म से पचास करोड़ वर्ष तक का जो समय है इसको हम लोग प्री कैम्ब्रियन काल में रखते हैं। एक होता है पैलियोजोइक, ठीक है, एक होता है पैलियोजोइक। पैलियोजोइक महाकल्प की अगर हम लोग बात करें तो पैलियोजोइक संतावन करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर के साढ़े बाईस करोड़ वर्ष पूर्व का समय पैलियोजोइक कहलाता है। मेसोजोइक साढ़े बाईस करोड़ से, ठीक है, साढ़े बाईस करोड़, साढ़े बाईस करोड़ से लेकर के और छह करोड़ वर्ष पूर्व तक, ठीक है, छह करोड़ वर्ष पूर्व तक, ये छह करोड़ वर्ष पूर्व का जो समय है ये मीसोजोइक कहलाता है। सेनोजोइक सात करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर के सात, सात करोड़, ठीक है, सात करोड़ वर्ष पूर्व, ठीक है, सात करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर के दस हजार, दस हजार वर्ष पूर्व, ठीक है, दस हजार वर्ष पूर्व तक का जो समय है। तो ऐसे हम लोग डिवाइड करते हैं। अगला है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? रक्त तो नहीं होता, रक्त नहीं होता लेकिन श्वसन करता है। हमें पता है कि जब हम श्वसन करते हैं, मानव हम लोग जो हैं अगर श्वसन करते हैं तो बहुत सारी जो वायुमंडल में जो गैस हैं, ऐसा नहीं है कि नाक ही वहां पे छांट लेता है कि नहीं तुम ऑक्सीजन सिर्फ आना और नाइट्रोजन नहीं आना, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, सभी गैसेस जो है वो अंदर जाते हैं और इसके बाद जो है ऑक्सीजन अंदर जाता है और फिर हीमोग्लोबिन जो होता है, आरबीसी जो होता है, वो ऑक्सीजन को अलग अलग पार्ट्स में ले जाता है, ढोता है। कहा जा रहा है कि कौन है जिसमें रक्त नहीं होता, खून नहीं होता, ब्लड नहीं होता है, लेकिन श्वसन करता है? तिलचट्टा, केचुआ, हाइड्रा या कंगारू? बताइए। बहुत बढ़िया, जो भी स्टूडेंट हाइड्रा कर रहे हैं ना वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, हाइड्रा। देखिए एक इमेज में यहां पर मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूं आप लोगों को, ये आप इस इमेज को देखिए, ठीक है। हाइड्रा की अगर बात करें तो हाइड्रा संघ जो है वो सिलेंट्रेटा का जंतु है, ठीक है। हाइड्रा की अगर हम लोग बात करें ना, हाइड्रा की बात करें तो हाइड्रा संघ सिलेंट्रेटा का जंतु है, सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा, ठीक है, सिलेंट्रेटा का जंतु है। इस संघ को नाइडेरिया भी कहा जाता है, याद रखिएगा कि इसको नाइडेरिया, ठीक है, इस संघ को नाइडेरिया भी इसको कहा जाता है। इस समूह के जीव दो प्रकार के बेस्टियो, पॉलिप और मेडुसा। यहां पर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो आप देख रहे हैं ये है पॉलिप, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं ये है पॉलिप और ये वाला जो देख रहे हैं ये है मेडुसा। इस तरह के जीव जो है आपने कई सारे वीडियो में देखे होंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं पॉलिप और इसको बोलते हैं मेडुसा, ठीक है। अब जनन प्रायः जो है वो पॉलिप में होता है, याद रखिएगा कि जनन जो है वो इसमें होता है, जनन, जनन प्रायः पॉलिप में, पॉलिप में अलैंगिक, ठीक है, पॉलिप में कैसा, अलैंगिक, ठीक है, पॉलिप में अलैंगिक, जबकि मेडुसा में लैंगिक होता है। मेडुसा ये जो है इसमें कैसा होता है, लैंगिक होता है, इसमें लैंगिक होता है। ये चीजें भी आपको याद रखनी है। इस समूह के अंतर्गत हाइड्रा आता है, अवेसिया आता है, ऑरिलिया आता है, मेट्रीडियम आता है, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं।
चलिए आगे है, जीवाणु जो दलहनी पौधों की जड़ों में, जीवाणु जो दलहनी पौधों की जड़ों में, जड़ों में निवास करते हैं, कौन सा जीवाणु है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, बचपन में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। कहा यह जा रहा है प्रवाल भित्ति पॉलिप, बिल्कुल। जीवाणु जो दलहनी पौधों की जड़ में निवास करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसका सही आंसर होगा राइजोबियम। राइजोबियम। इस इमेज को देखिए, ठीक है, इस इमेज में अगर आप देखेंगे तो इस इमेज में आपको नजर आएगा, ये जो आप देख रहे हैं, है ना, ये जो है एक पौधे का जड़ है। पौधे का जो जड़ है यहां पे देखेंगे तो इस टाइप की पौधे के जो जड़ है, ये वाला जो देख रहे हैं आप, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं, ये सब, ये सब राइजोबियम होते हैं, ठीक है, ये सब राइजोबियम, ठीक है, यही जो है ये राइजोबियम होते हैं, ठीक है, पौधों की जड़ों में राइजोबियम होते हैं। अब ये जीवाणु होते हैं, याद रखिएगा कि ये क्या होते हैं, ये जीवाणु होते हैं। और ये कैसे जीवाणु होते हैं, इनका काम क्या होता है, नाइट्रिक कारक जीवाणु होते हैं जो अमोनिया को नाइट्राइट और नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं। इनका काम क्या होता है बाबू, ये क्या करेगा कि जो जमीन में, जो मिट्टी में अमोनिया है, ठीक है, जो अमोनिया है, इस अमोनिया को ये क्या करते हैं, तो ये नाइट्रेट में, नाइट्राइट और नाइट्राइट, नाइट्राइट और, और नाइट्रेट में बदल देते हैं, ठीक है, नाइट्रेट में, नाइट्रेट में यही जीवाणु बदल देते हैं, ठीक है, जिससे क्या होती है कि ये जो मिट्टी है, ये जो मिट्टी है इसकी उर्वरक क्षमता बढ़ जाती है, इसकी उर्वरक क्षमता काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो लेग्यूमिनस कुल के जो पौधे होते हैं, लेग्यूमिनस कुल के जो पौधे होते हैं वो दलहनी पौधे होते हैं, ठीक है, और राइजोबियम में सहजीविता होती है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न, बिल्कुल दलहन के पौधे में मोस्टली, बिल्कुल बहुत बढ़िया। अगला है, मानव आंख सर्वाधिक सुग्राही है। मानव आंख सर्वाधिक सुग्राही है, लाल प्रकाश के लिए, हरे प्रकाश के लिए, नीले प्रकाश के लिए या श्वेत प्रकाश के लिए। देखिए इसका सही जो आंसर होगा यह होगा लाल प्रकाश के लिए।
ठीक है, लाल प्रकाश के लिए होगा। अभी मैं आप लोगों को बताता हूं कैसे लाल प्रकाश के लिए। ये देखिए, ये है मानव का आंख, ठीक है, ये आपका आंख है। एक सामान्य जो व्यक्ति होता है, मतलब कि उसका आंख वांख खराब है नहीं, सामान्य व्यक्ति, स्वस्थ व्यक्ति, ठीक है, उसके रेटिना में तीन प्रकार के शंकु कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। इसका जो रेटिना होता है बाबू, इसके रेटिना में, अब देखिए यहां पे देखिए, ठीक है, इस रेटिना को बड़ा कर दिया गया है, ठीक है, बड़ा इमेज में दिखाया जा रहा है। ये रेटिना में कितने प्रकार के शंकु होते हैं? तीन प्रकार के शंकु कोशिकाएं होते हैं। पहली कोशिका जो है वो छोटे तरंग दैर्ध्य, पहले प्रकार की जो कोशिका होती है वो छोटे वेवलेंथ वाले प्रकाश, जैसे कि नीला, आप यहां पर देख सकते हैं, ठीक है, ये वाला जो है, ठीक है, छोटे, छोटा जो है, कहने का मतलब कि नीला जो प्रकाश होता है इसका वेवलेंथ कम होता है। तो पहला जो होता है बाबू, ठीक है, मैंने वही बोला कि पहले प्रकार की जो कोशिका होती है वो छोटे तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश, जैसे कि नीले वर्ण के प्रकाश के प्रति अधिक संवेदनशील होती है, ठीक है, इसके प्रति क्या होती है, अधिक संवेदनशील होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो दूसरा प्रकाश की कोशिका मध्यम तरंग वाले प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती है, और दूसरा जो होता है, जैसे अगर हम लोग बात करें तो हरा रंग, ठीक है, ये है हरा रंग, ठीक है, ये हरा रंग यहां पर है, ठीक है, इसके प्रति। और तीसरे प्रकार की जो शंकु कोशिका होती है वो बड़े तरंग दैर्ध्य वाले जो प्रकाश होते हैं उसके प्रति अत्यधिक, जैसे कि रेड, ठीक है, रेड कलर जो है इसका वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। चलिए, किसी कमरे में कहा जा रहा है कि किसी कमरे में एक कोने में सेंट की खुली शीशी रख दे, देने से उसकी खुशबू कमरे में सभी भागों में फैल जाती है, ऐसा किस कारण से होता है? आपने भी ऐसा किया होगा कभी, अगर रूम में बदबू आ रही है या कुछ ऐसा है, ठीक है, या बर्थडे मनाना है तो एक सेंट की शीशी जो है वो कोने में रख देते हैं, ठीक है, तो पूरा कमरा जो है वो सुगंधित हो जाता है। बताइए ऐसा किस कारण से होता है? देखिए इसका सही आंसर होगा विसरण के कारण, ठीक है, विसरण मतलब कि फैलाव, ठीक है, गैसों का विसरण, घनत्वों में अंतर रहते हुए भी गैसों के पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध भी परस्पर घुल मिल जाने की स्वाभाविक प्रक्रिया होती है, इसी को विसरण कहा जाता है, गैसों का विसरण कहा जाता है। नेफ्रोमीटर से निम्न में से किसका मापन किया जाता है, बताइए। नेफ्रोमीटर।
हम्म नेफ्रोमीटर पूछा जा रहा है, लाइक शेयर करते जाइएगा, लाइक शेयर करते जाइएगा आप लोग। नेफ्रोमीटर से निम्न में से किसका मापन किया जाता है? देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जो आंसर होगा होगा बादलों की दिशा और गति को, ठीक है। यहां पे इस इमेज में आप देख सकते हैं कि ये है नेफ्रोमीटर, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये है नेफ्रो नेफ्रोमीटर। इस नेफ्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो बादल की गति, ठीक है, बादल कितने स्पीड से गति कर रहे हैं और साथ ही किस दिशा की ओर जा रहे हैं, इसका मापन यह करता है, नेफ्रोमीटर करता है, ठीक है। जबकि यहां पे जो आप देख रहे हैं यह है एरोमीटर। एरोमीटर क्या करता है? यह एक ऐसा उपकरण है जो वायु और गैस के भार और घनत्व को बताता है, ठीक है। वायु के वायु या गैस का भार और घनत्व को यह बताता है। इसके अलावा एक्यूमुलेटर की अगर बात करें तो यहां पे जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह है एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर क्या करता है बाबू? एक्यूमुलेटर एक ऐसा उपकरण है, एक ऐसा डिवाइस है जो क्या करता है कि विद्युत ऊर्जा को संग्रह कर लेता है, ठीक है। विद्युत ऊर्जा को वो रख लेता है। जैसे एक तरह से कहना तो ये ऊंट होता है। एक्यूमुलेटर क्या होता है? ऊंट होता है। ऊंट क्या करता है कि एक ही बार पानी पी करके और रख लेता है, ठीक है, कि भविष्य में जब भी काम आएगा, अगर पानी नहीं मिला तो उसी से गटक लेंगे। एक्यूमुलेटर जस्ट वही काम करता है कि ये ऊर्जा को स्टोर करके रख लेता है, ठीक है, ये विद्युत ऊर्जा का संग्रह कर लेता है, इसको स्टोर करके रख लेता है और आवश्यकता पड़ने पर यहां से काम में लिया जा सकता है, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखना है। आगे चलते हैं। अगला है, दोलन करते समय लोलक की स्थितिज ऊर्जा कहां पर अधिकतम होती है? बताइए। कहा यह जा रहा है कि दोलन करते समय लोलक की स्थितिज ऊर्जा कहां पर अधिकतम होती है? क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसका सही जो आंसर होगा होगा ऑप्शन बी, किनारों की स्थितियों पर, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कहा यह जा रहा है कि कोई भी, ठीक है, एक पेंडुलम मान के चलिए ये है, ठीक है, दोलन कर रही है, ठीक है, दोलन कर रही है, कभी इधर आ रही है, ठीक है, ऐसे ऐसे घूमते रहती है, है ना, ऐसे ऐसे ये घूमते रहती है, इधर इधर ऐसे। तो कहा जा रहा है कि जब ये दोलन करती है तो स्थितिज ऊर्जा कहां पर सबसे ज्यादा होता है? तो किनारों पर होता है बाबू, ठीक है, कहां पर होता है? किनारों पर होता है। इस तस्वीर में आप देख सकते हैं, ठीक है, इस तस्वीर से के माध्यम से आप देख सकते हैं दोलन गति में जब कोई दोलक दोलन करता है तो उसमें गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का लगातार परिवर्तन होते रहता है, ठीक है। गतिज ऊर्जा और स्थितिज। गतिज का कहने का मतलब ये हुआ कि ये तो ऐसे मूव कर रहा है, है ना, ये मूव कर रहा है, गतिज ऊर्जा भी है और स्थितिज ऊर्जा भी है, ठीक है। मान लिया कि यहां से एक बार यहां गया, ठीक है, कुछ समय के लिए रुका, फिर जो है इधर से इधर एक बार के लिए घड़ी में जो होता है, है ना। तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों में परिवर्तन होते रहता है। जब दोलक सर्वाधिक ऊंचाई पर होता है तो इसकी कुल ऊर्जा गतिज ऊर्जा होती है और मध्यम स्थिति में कुल ऊर्जा तापीय ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूले का आवर्तकाल क्या होगा? पिछला क्वेश्चन जो था उसी से संबंधित यह भी क्वेश्चन है, ठीक है। हम्म देखिए देखिए एक चीज कि साइंस में एक्सप्लेन होता है, ठीक है, और जिनको नेक्स्ट नेक्स्ट की जरूरत हो उनको ब्लॉक भी किया जा सकता है, इसलिए पढ़ना है पढ़िएगा आराम से, नहीं पढ़ना है जा सकते हैं, डेली क्लास में मैं यही बोलता हूं, ठीक है। चलिए, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक और अन्य लड़की आकर के बोलती है कि हमको भी बैठाओ, ठीक है, और नहीं बैठाएगी तो झूला तोड़ देंगे, ठीक है, तो बेचारी बैठा लेती है। अब कह रहा है कि झूला झूल रही थी ऐसे ऐसे पूरे स्पीड में मजे से झूल रही थी, अब अगर वो लड़की बैठ जाती है तो क्या होगा? इसका आवर्तकाल, आवर्तकाल बोलते हैं किसको, एक बार इधर फिर इधर, तो एक आवर्तकाल ये कहलाता है। तो कह रहा है कि घटेगा बढ़ेगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा या अपरिवर्तित रहेगा, है ना। देखिए ऐसे झूले पर एक लड़की बैठी हुई है, ये लड़की बैठी हुई थी, अब ये जो है वो देखिए कैसे मुंह किए हुए है ना, और ये आकर के जबरदस्ती बैठ गई। तो ये झूला जिस स्पीड से दोलन कर रहा था, क्या उसी स्पीड से दोलन करेगा, घटेगा बढ़ेगा, क्या होगा बताइए, क्या होगा? देखिए इसका सही जो आंसर होगा बाबू होगा अपरिवर्तित रहेगा, मतलब कि जिस स्पीड से ये दोलन कर रहा था वैसे ही, कोई इसमें बदलाव नहीं होगा, है ना। ऐसा नहीं है कि आकर के बैठ गई तो स्पीड इसका दोलन गति जो है वो कम हो जाएगा, दोलन काल कम हो जाएगा, ठीक है। कार्नेलाइट किसका अयस्क है बताइए? अच्छा टूट जाएगा, हम्म, कार्नेलाइट किसका अयस्क है बताइए? देखिए इसका सही आंसर होगा मैग्नीशियम का, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा कार्नेलाइट मैग्नीशियम धातु का निष्कर्षण करके और बनाया जाता है, ठीक है।
प्राकृतिक रबड़ को अधिक मजबूत तथा प्रत्यास्थ बनाने के लिए उसमें निम्नलिखित में से क्या मिलाया जाता है? देखिए प्राकृतिक जो रबड़ होता है, ठीक है, प्राकृतिक रबड़ जो होता है, प्राकृतिक रबड़ में उसमें और भी तन्य, मतलब कि उसको और मजबूत बनाने के लिए और उसको और खींचा जा सके, ठीक है, इस टाइप का बनाने के लिए उसमें और क्या मिलाया जाता है और प्रत्यास्थ बनाने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा सल्फर, ठीक है, सल्फर का मिक्सचर किया जाता है। अब बात आती है, कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि प्राकृतिक रबड़ में सल्फर मिलाया जाता है उसकी इलास्टिसिटी प्रत्यास्थता बढ़ाने के लिए, उसको मजबूत करने के लिए, इस विधि को क्या कहते हैं? ठीक है, इस विधि को तो वलनीकरण कहते हैं, ठीक है, वलनीकरण, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं बाबू? तो वलनीकरण इसको कहा जाता है। धूप के चश्मे के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है? धूप के चश्मे के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है बताइए? धूप के चश्मे के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है? देखिए आप लोग शेयर नहीं करते हैं, ठीक है, आप लोग थोड़ा सा सेशन को शेयर कर दिया कीजिए। स्टार्टिंग में ज़्यादा नहीं, बीस तीस वीडियो को ही शेयर करना है, इसके बाद स्टूडेंट रेगुलर हो जाएंगे, सबको पता चल जाएगा कि 67वीं BPSC का क्लास चल रहा है, तो फिर शेयर करने की जरूरत नहीं है। स्टार्टिंग में आप लोगों का बस सपोर्ट चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11, देखिए इसका सही जो आंसर होगा होगा ऑप्शन सी, क्रुक्स कांच, ठीक है, क्रुक्स कांच से बनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, ये अगर पूछा जाए कि जो धूप वाला चश्मा होता है जो हीरोगिरी के लिए लोग पहनते हैं, है ना, ऐसे धूप से ज्यादा हीरोगिरी के लिए लोग पहनते हैं और पहन करके हीरोगिरी करते रहता है लोग, है ना, तो इसमें क्या होता है उनसे पूछिएगा कि तुम जो ये चश्मा पहना है ये कैसे बनता है, किससे बनता है, कौन सा कांच होता है, है ना, बताओ। तो देखिए ये क्रुक्स कांच होता है और क्रुक्स कांच संगठन जो है वो किसका होता है? सीरियम ऑक्साइड का और सिलिका का, सीरियम, सीरियम ऑक्साइड का, ऑक्साइड का और सिलिका का, ठीक है, और किसका होता है? सिलिका का होता है, ठीक है, सिलिका का होता है। एक होता है पायरेक्स कांच, ठीक है, एक होता है पायरेक्स कांच, ये जो है बेरियम सिलिकेट और सोडियम सिलिकेट का होता है, बेरियम और सोडियम, सोडियम सिलिकेट, ठीक है, सिलिकेट का ये होता है, पायरेक्स वाला होता है, ठीक है, पायरेक्स वाला। इसका उपयोग किसमें किया जाता है? इसका उपयोग प्रयोगशाला उपकरण और फार्मास्यूटिकल जो होते हैं वो पात्र नहीं बनता है, पात्र, ठीक है, जिसको बोलते हैं ऐसा कांच वाला जो बर्तन होता है, कांच का बर्तन लिख देता हूं, कांच का बर्तन, ठीक है, कांच का जो बर्तन होता है उसको बनाने में इसका पायरेक्स कांच का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है पोटास कांच, ठीक है, एक पोटास कांच होता है, इसमें पोटेशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट होता है और इसको जो है प्रयोगशाला में इसका भी इस्तेमाल किया जाता है अधिक ताप पर गर्म करने के लिए, ठीक है। आगे है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का क्या, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का क्या होता है बताइए। हम्म क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, इसका सही आंसर होगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, magnesium hydroxide. Milk of magnesia का उपयोग दवा के रूप में पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए होता है, ठीक है, पेट की अम्लीयता, ठीक है, पेट की अम्लीयता को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, दूर करने में, पेट की अम्लीयता को दूर करने में इसका इस्तेमाल होता है। मैग्नीशियम सल्फेट का उपयोग दस्तावर के रूप में किया जाता है, ठीक है। और मैग्नीशियम कार्बोनेट जो है ना, मैग्नीशियम कार्बोनेट की अगर हम लोग बात करें तो मैग्नीशियम कार्बोनेट का, हाँ कहां गया, मैग्नीशियम कार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है दंत मंजन में, ठीक है, दंत मंजन, डाबर लाल दंत मंजन, ठीक है, समझ में आ रहा है? कभी सोचे थे कि दंत मंजन में क्या होता है, सिर्फ ऐसे ऐसे रगड़ लिया। बहुत लोग दंत मंजन इस्तेमाल नहीं करते थे कि तीखा लगता है, है ना, हम तो कोलगेट यूज करेंगे जिसको खा भी जाएंगे अंदर, मीठा लगता है। तो दंत मंजन तीखा इसीलिए लगता है क्योंकि इसमें मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है, ठीक है, मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है। और चेहरे पर लगाने वाला जो पाउडर होता है ना, उसमें भी मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है, ठीक है। रसायन प्रयोगशाला में उपयोग में लाया जाने वाला लिटमस किससे प्राप्त किया जाता है, बताइए। हाँ, टाइम पे ही क्लास स्टार्ट होगा, ठीक है, लेट हो जाता है, बहुत सारे क्लासेस होते हैं, अनअकैडमी पे भी है, यहां पर भी है। आज तो लाइट का ज्यादा प्रॉब्लम था। क्वेश्चन नंबर तेरह, इसका सही आंसर होगा लाइकेन, ठीक है, ऑप्शन डी लाइकेन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। शैवाल की अगर हम लोग बात करें तो शैवाल की कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, ठीक है। शैवाल में, शैवाल की जो कोशिका होती है इसमें कोशिका भित्ति होती है, कोशिका भित्ति, ठीक है, इसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है। और ये किससे बना होता है बाबू? ये सेल्यूलोज से बना होता है, ठीक है, सेल्यूलोज, ये सेल्यूलोज से बना हुआ होता है। शैवाल में भोज्य पदार्थों का संचयन किस रूप में होता है? भोजन का संचयन शैवाल में भोजन का संचयन किस रूप में होता है बाबू? स्टार्च के रूप में होता है, ठीक है, स्टार्च के रूप में होता है। और अगर पूछे कि शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है, शैवाल, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो फाइकोलॉजी, ठीक है, फाइकोलॉजी, शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है। अब कभी-कभी यह भी आपसे पूछा जाता है कि शैवाल के किण्वन द्वारा क्या प्राप्त होता है, तो शैवाल के किण्वन के द्वारा क्या प्राप्त होता है, क्या मिलता है, तो एसिटिक अम्ल, ठीक है, क्या मिलता है, तो एसिटिक अम्ल मिलता है, ठीक है, एसिटिक अम्ल मिलता है। बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है? बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है, बताइए। बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 14, देखिए इसका सही जो आंसर होगा यक्ष्मा। क्षय रोग के कारक माइको माइकोबैक्टीरियम है, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु से होता है, ओके। मानव शरीर में रक्त परिसंचरण का सही अनुक्रम, ध्यान से कीजिएगा इसको। मानव शरीर में, मानव शरीर में रक्त परिसंचरण का सही अनुक्रम बताना है आपको, बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा, अभी मैं इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं और ध्यान से सुनिएगा और देखिएगा, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। दायां अलिंद, दायां निलय, फेफड़ा और फिर बायां अलिंद। अब इतना अगर पढ़ ले कहीं, ठीक है, इतना पढ़ ले तो अगर पहली बार जो पढ़ रहे हैं और देख रहे हैं कि अच्छा ये आंसर है, चार दिन के बाद फिर से भूल जाएंगे, ठीक है, चार दिन के बाद फिर से भूल जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूं, भूलेंगे नहीं। देखिए अगर ये इमेज आप लोगों को साफ-साफ दिख रहा है, ठीक है, साफ-साफ अगर आपको दिख रहा है तो मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है, रुक जाइए, अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। देखिए ये जो है ये पूरा का पूरा आप देख, देख सकते हैं, यहां पर हो क्या रहा है कि रुधिर का परिसंचरण, ब्लड का परिसंचरण कैसे होता है पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। यहां पर आप देखिए हृदय का दायां अलिंद, ठीक है, यहां पर देखिएगा कि ये जो ब्लू कलर का नजर आ रहा है, ठीक है, ये वाला जो भाग नजर आ रहा है आपको, ठीक है, ये वाला जो भाग नजर आ रहा है ये क्या है बाबू, ये है दायां अलिंद, ठीक है, ये दायां अलिंद है। इसके अलावा इसके अपोजिट में जाइए, यहां पर यह हो गया बायां अलिंद, ठीक है, ये बायां अलिंद हो गया, ये दायां अलिंद हो गया। क्लियर हो गया कि दायां अलिंद और बायां अलिंद किसको कहते हैं। ये बायां अलिंद, ठीक है, हृदय का ये बायां अलिंद हो गया और ये दायां अलिंद हो गया। अब दायां अलिंद क्या करता है कि संपूर्ण शरीर से जो अशुद्ध रक्त होता है, इसका क्या काम होता है, इसका क्या काम होता है बाबू कि पूरे बॉडी में जो अशुद्ध रक्त होता है। अब बात आती है कि अशुद्ध रक्त किसको बोलते हैं, तो वैसा रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ होता है, वैसा रक्त जिसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ होता है, उस रक्त को युक्त शिराओं द्वारा, CO2 युक्त शिराओं के द्वारा प्राप्त करता है, ठीक है। तो इसके द्वारा जो है वैसे रक्त को यह क्या करता है, इन शिराओं के द्वारा, ठीक है, इन शिराओं के द्वारा इसको ये प्राप्त करता है। यह है महाशिरा, इसके द्वारा ये CO2 युक्त जो ब्लड है, जो ब्लड है, खून है, इसको दायां अलिंद प्राप्त करता है, ठीक है। अब दायां अलिंद इस अशुद्ध रुधिर को दाएं निलय में पंप करता है। अब इसको जो खून ब्लड जो आया, ठीक है, जो ब्लड इसमें आया, अब इसको क्या करेगा कि दायां निलय, देखिए ये वाला जो आप देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला जो देख रहे हैं आप, ये है दायां निलय, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं ना, इसके नीचे, ठीक है, दायां अलिंद के बिल्कुल नीचे ये दायां निलय है। अब इस ब्लड को, अशुद्ध रक्त को इसमें क्या करेगा, ये पंप करेगा, ठीक है, इसको पंप करेगा और दायां निलय पुनः इस अशुद्ध रुधिर को फुफ्फुस महाधमनी द्वारा, ठीक है, अभी इसमें अशुद्ध रक्त ही है, ठीक है, ये पंप करके यहां पर कर रहा है। अब ये फुफ्फुस धमनी है, देखिए यहां से ऐसे फुफ्फुस धमनी के द्वारा, यहां पर देखिए ध्यान से देखिए, ये जो है यहां पर देखिए, ये है फुफ्फुस धमनी, ठीक है, यहां पर, ठीक है, ये जो है फुफ्फुस धमनी है। अब कहा जा रहा है कि ये फुफ्फुस महाधमनी के द्वारा फेफड़ों में शुद्ध होने के लिए भेजता है, ठीक है। अब ये क्या करता है कि ब्लड को कौन भेज रहा है, ये दायां निलय कहां भेज रहा है, फुफ्फुस धमनी के द्वारा किसको भेज रहा है, किसको, फेफड़े को भेज रहा है। ये कहां से चला जाएगा, फेफड़े के पास चला जाएगा, ठीक है, ये अभी अशुद्ध ही है, ठीक है, फेफड़े के पास चला जाएगा। अब क्या करेगा, ठीक है, शुद्ध होने के लिए अब फेफड़ों से फिर आता है। अब मान लिया कि उधर जाकर के और फेफड़े में शुद्ध हो गया, रक्त जो है वो फेफड़े में शुद्ध हो गया। अब शुद्ध हुआ रक्त, रक्त जो है वो फुफ्फुस महाधमनी के द्वारा, ठीक है। ये जो है फुफ्फुस महाधमनी, ये जो रेड कलर का आप देख रहे हैं ये है फुफ्फुस महाधमनी। अब जो ब्लड शुद्ध हो गया है फेफड़ा में, अब इसके द्वारा फिर से इसमें आएगा, ठीक है, अब फिर से इसमें आता है। अब यहां से जो रक्त है, ये जो रक्त है बायां अलिंद में पहुंचेगा, ठीक है। कहां? ये है बायां अलिंद, ये वाला जो भाग देख रहे हैं, मैं दूसरा कलर लेता हूं, ठीक है, ये वाला जो भाग आप देख रहे हैं ये है बायां अलिंद, ठीक है, ये बायां अलिंद है। और रक्त, शुद्ध रक्त जो है इसके माध्यम से अब कहां पहुंचेगा? बायां अलिंद में पहुंचेगा, ठीक है। और ये फिर बायां अलिंद से कहां पर भेज देगा? बायां निलय में भेज देगा। ये जो रेड वाला देख रहे हैं ये बायां निलय है, यहां पर इसको पंप करेगा। अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा, हम्म, अब यहां पर ध्यान दीजिएगा कि बायां निलय और बायां अलिंद क्या कर रहा है, ये शुद्ध रक्त के लिए है, शुद्ध रक्त को ये पंप कर रहा है। और ये वाला जो है दायां अलिंद और दायां निलय, ये अशुद्ध रक्त को पंप कर रहा है, ठीक है। और यही जो है हमेशा होते रहता है, बार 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 यही होते रहता है, ठीक है, बार बार दोहराया जाता है। तो ठीक है, तो क्लियर हो गया, उम्मीद करता हूं कि क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं। कोशिका सिद्धांत दिया, कोशिका सिद्धांत दिया, क्वेश्चन नंबर 16। देखिए इसका सही जो आंसर होगा, ठीक है, होगा ऑप्शन बी, ठीक है। कोशिका सिद्धांत के प्रतिपादन, प्रतिपादक कौन है? देखिए सबसे पहले तो यह पूछा जाता है कि कोशिका की खोज किसके द्वारा की गई, ठीक है, तो रॉबर्ट हुक के द्वारा, ठीक है, रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका की खोज की गई थी। लेकिन कोशिका सिद्धांत किसने दिया, सेल थ्योरी किसके द्वारा दिया गया? तो इसके प्रतिपादक अठारह सौ अड़तीस उनचालीस में स्लाइडेन और स्वान है, ठीक है, अठारह सौ उनचालीस में स्लाइडेन और स्वान ने, ठीक है, स्लाइडेन और स्वान ने अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में यह थ्योरी दिया था, ठीक है। इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं तो होता है, किस दिन को बताइए? इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं तो होता है, किस तिथि को यह होता है? तो देखिए ये होता है 21 मार्च को और 23 सितंबर को, ठीक है।
यहां पे आप देख सकते हैं कि हमें पता है कि हमारी जो पृथ्वी है, ठीक है, बीच में सूर्य है और हमारी पृथ्वी और अन्य जो ग्रह हैं ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो क्या ये वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं? नहीं, ये जो है वो वृत्ताकार नहीं, एलिप्टिकल, ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं कि इस टाइप से मूव करते हैं, ठीक है, एलिप्टिकल पाथ पर ये मूव करते हैं। तो यहां पर कहा यह जा रहा है कि 21 मार्च को, ठीक है, 21 मार्च को, हाँ 21 मार्च को कहां गया, और 23 सितंबर को, ठीक है, 23 सितंबर को, 21 मार्च को और 23 सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं, जिसको इक्विनॉक्स कहा जाता है, ठीक है, इक्विनॉक्स कहा जाता है। पृथ्वी जो है जब सूर्य से दूर होती है, जैसे ये स्थिति जब बनती है तो ठंड होता है, शीत होता है, जब नजदीक होगा तो गर्म होगा, ठीक है। तो 21 मार्च और 23 सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। इसे क्रमशः शरद विषुव और बसंत विषुव भी कहा जाता है, शरद विषुव और बसंत विषुव, ठीक है, बसंत विषुव भी इसको कहा जाता है। हाँ, इसमें क्या होता है कि सूर्य की किरणें, ये पृथ्वी है और पृथ्वी पर सूर्य की किरणें, ठीक है, लंबवत पड़ती है, ठीक है, सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती है। थियोलॉजी में अध्ययन किया जाता है, बताइए बताइए, कहा जा रहा है कि थियोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, विभिन्न धर्मों का तुलनात्मक अध्ययन, ठीक है, विभिन्न धर्मों का तुलनात्मक अध्ययन क्या कहलाता है, थियोलॉजी कहलाता है, ठीक है। कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए निम्नलिखित में से प्रयोग लाया जाता है, ठीक है, कार के इंजन में, हम्म, बताइए, कार के इंजन में, कार का जो इंजन होता है, अगर इंजन, जाहिर सी बात है कि मोटर है वो मूव कर रहा है, ठीक है, मूव कर रहा है तो गाड़ी आगे बढ़ रही है, तो इंजन जो है अगर मूव कर रहा है तो उसमें नॉकिंग होगा, खट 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 ये होगा। तो नॉकिंग से बचने के लिए कहा जा रहा है कि किसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 19, देखिए इसका सही जो आंसर होगा होगा लेड टेट्रा एथिल का, ठीक है, लेड टेट्रा एथिल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
कैंडेला मात्रक है, कैंडेला किसका मात्रक है? इन सब क्वेश्चन में तो ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। कैंडेला किसका मात्रक है? देखिए बाबू, कैंडेला की अगर बात करें तो ज्योति तीव्रता का, ठीक है, ज्योति तीव्रता का, ठीक है, ज्योति तीव्रता का कैंडेला मात्रक है, ठीक है। ताप का केल्विन है, याद रखिएगा कि ताप का क्या है बाबू, तो केल्विन है। ताप का मात्रक क्या है? केल्विन है। विद्युत धारा का एम्पियर है, विद्युत धारा का एम्पियर, ठीक है, विद्युत धारा का एम्पियर है। पदार्थ का परिमाण मोल, पदार्थ का परिमाण मोल, ठीक है, पदार्थ का परिमाण मोल होता है। समतल कोण रेडियन, समतल कोण रेडियन, ये सब क्वेश्चन आता है, पूछता है, ठीक है, BPSC में। धन कोण स्टेरेडियन। बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक, बताइए। ल्यूमिनियस इंटेंसिटी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऐसा ही आंसर करते जाइए। क्वेश्चन नंबर 21, थोड़ा सा शेयर भी तो करते जाइए, थोड़ा शेयर भी आप लोग करते जाइए, शेयर ही नहीं करते आप लोग। क्वेश्चन नंबर 21, देखिए इसका सही आंसर होगा, आ, बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मैंने इससे पहले भी आप लोगों को बताया है कि अगर ये बर्फ है और बर्फ पर दाब बढ़ाया जाए तो क्या ये बर्फ पिघलेगा या नहीं पिघलेगा? तो दाब बढ़ाने पर ये और नहीं पिघलेगा, मतलब ये कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक और घट जाता है। अगर गलनांक बढ़ रहा है मतलब गलनांक गल रहा है, ठीक है, पिघल रहा है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। इसीलिए तो हम बर्फ पर स्केटिंग कर पाते हैं। देखिए मान लिया कि एक आदमी है, ये जो है वो बर्फ पर स्केटिंग, यही स्केटिंग कहलाता है ना, स्केटिंग यही कहलाता है। और बर्फ पर ये जो है वो उड़ेगा खूब, है ना, उड़ेगा। अगर, अगर आपको नहीं आता है अच्छे से स्केटिंग करना तो आप मुंह नाक भी तोड़ सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये इसका बल पूरा का पूरा दाब जो है, मान लिया कि इस बर्फ पर यहां पर लग रहा है, ठीक है, इस बर्फ पर यहां पर लग रहा है, अगर इसका दाब यहां पर बढ़ता, ठीक है, अगर यहां पर दाब बढ़ रहा है, अगर गलनांक उच्च हो जाता तो हो सकता है ये बर्फ जो है वो पानी बन जाता, गलनांक उच्च होकर के पानी, लेकिन ऐसा तो होता नहीं है, है ना, ऐसा तो होता नहीं है कि दाब बढ़ाने से पानी बन रहा है, यानी कि और घटता है, ठीक है, और गलनांक घटता है।
विद्युत धनात्मक अधातु है, विद्युत धनात्मक अधातु है, बताइए, विद्युत धनात्मक अधातु है। गुड इवनिंग। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए इसका सही आंसर होगा हीलियम, विद्युत धनात्मक अधातु, सॉरी अधातु है ना, एक मिनट एक मिनट, विद्युत धनात्मक अधातु जो है ये हाइड्रोजन है, ऑप्शन सी, ठीक है, हाइड्रोजन है, ठीक है। हाइड्रोजन आवर्त सारणी का प्रथम तत्व होता है, ठीक है, ये आवर्त सारणी का प्रथम तत्व होता है, आवर्त सारणी का ये प्रथम तत्व होता है और यह सभी तत्वों से सबसे हल्का तत्व होता है, ठीक है, ये हल्का तत्व होता है, सभी तत्वों से हल्का होता है। हाइड्रोजन की अगर बात करें तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले जितने तत्व हैं उसमें तत्वों में हाइड्रोजन का स्थान क्या है? नौवां है, ठीक है, क्या क्या स्थान है इसका? हाइड्रोजन का नौवां स्थान है। सभी अम्लों में ये अनिवार्य होता है, ठीक है, अम्लों में, अम्लों में अनिवार्य होता है, सभी अम्लों में ये अनिवार्य होता है, हाइड्रोजन अनिवार्य होता है। अब बात आती है, कभी-कभी आपसे यह भी पूछ लेता है कि हाइड्रोजन गैस का उपयोग किस विधि द्वारा अमोनिया के उत्पादन में किया जाता है, तो हैबर विधि के द्वारा, ठीक है, हैबर विधि, ठीक है, हैबर विधि द्वारा, हैबर विधि के द्वारा, हैबर विधि द्वारा अमोनिया के उत्पादन में इसका हाइड्रोजन का यूज होता है। झोंका एक चर्चित रोग है या यह निम्नलिखित में से किस फसल से संबंधित है, बताइए। झोंका कहा जा रहा है कि यह एक चर्चित बीमारी है, झोंका एक चर्चित बीमारी है, यह किस फसल से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 23, देखिए ये जो है धान में होता है बाबू, ठीक है, ये धान में होता है। गेहूं में, गेहूं का काला कीट है ना, काला कीट, ये सब होते हैं, बहुत सारे बीमारी होते हैं। धान का जो खेत होता है इसमें कौन सी गैस होती है? धान के खेत में कौन सा गैस होता है, जल्दी से बताइए। मीथेन गैस होता है। मीथेन गैस जो सड़े गले या दलदली क्षेत्र होते हैं वहां पर मीथेन गैस होता है, है ना, मीथेन गैस होता है। मनुष्य अपने रक्त का कितना प्रतिशत दान में दे सकता है?
बताइए, मनुष्य अपने रक्त का कितना प्रतिशत दान में दे सकता है? अपने रक्त का कितना प्रतिशत दान में दे सकता है? सेवन, फाइव, टेन या फोर्टीन परसेंट। देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा टेन परसेंट आप दान में दे सकते हैं, ठीक है, टेन परसेंट ही दान में दे सकते हैं, इससे ज्यादा दीजिएगा तो आप भी दानी बन जाइएगा, ठीक है, दान देने के लायक फिर अगली बार नहीं रहिएगा, ठीक है। तो शरीर में रुधिर की मात्रा, कभी-कभी यह पूछा जाता है कि बॉडी में, हमारे शरीर में रुधिर की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? तो रुधिर की मात्रा शरीर के भार का, ठीक है, शरीर के भार का रुधिर कितना होता है? तो सात परसेंट होता है, सेवन परसेंट होता है, ठीक है। रुधिर का पचपन से साठ प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है, पचपन से साठ प्रतिशत भाग जो है वो प्लाज्मा होता है, ठीक है। और यही डोनेट करते थे लोग जो कोरोना से ठीक हो जाते थे, पहली जो लहर थी उसमें, है ना, प्लाज्मा डोनेट करके और ठीक हो जाते थे। दूसरा में कोरोना आया, बोला कि कितना भी डोनेट करो नहीं ठीक होने देंगे, लेकर आओ, कितना ब्लड लेकर के आता है, है ना। तो ये सब याद। लाल रुधिर कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? आरबीसी का जीवन काल अगर पूछा जाए, जीवन काल कितना होता है, तो एक सौ बीस दिन का होता है, ठीक है, एक सौ बीस दिन। जबकि डब्ल्यूबीसी का, डब्ल्यूबीसी का दो से चार दिन तक होता है ज्यादा से ज्यादा। बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस। हम्म, बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा पॉलीकार्बोनेट्स, ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा पॉलीकार्बोनेट्स। स्टार्च और सेलुलोज, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, स्टार्च और सेलुलोज प्रकृति बहुलक के, प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण हैं, ठीक है, स्टार्च और सेलुलोज। आर्कियोप्टेरिक्स है, ये पहले भी करा चुका हूं आप लोगों को, बताइए। आर्कियोप्टेरिक्स है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी, ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है। अच्छा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन है, तो शुतुरमुर्ग, ठीक है, सबसे बड़ा सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग, ठीक है, शुतुरमुर्ग। और ये याद रखना है कि इसका जो अंडवा होता है ना बाबू, ठीक है, अंडा, वो लिख भी दिया अंडवा मैंने, ठीक है, इसका जो अंडा होता है, एग होता है ना, ये सबसे बड़ी कोशिका है, ठीक है, सबसे बड़ी कोशिका, ठीक है, सबसे बड़ी कोशिका इसका एग होता है, ठीक है। सबसे छोटा पक्षी हमिंग बर्ड, सबसे छोटा पक्षी, छोटा पक्षी हमिंग बर्ड, हमिंग बर्ड ये सबसे छोटा पक्षी है। तीव्रतम पक्षी आवाविल, तीव्रतम, तीव्रतम पक्षी आवाविल, ठीक है, आवाविल, आवाविल जो है ये तीव्रतम पक्षी है। सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का अंडा ही होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। हम्म, चलिए आगे चलते हैं। हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए। जो हार्ट की बीमारी जिनको होती है वो उनको हम्म इनमें से क्या नहीं लेना चाहिए? क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, देखिए वसा ज्यादा नहीं लेना चाहिए, ठीक है, हृदय रोगियों को वसा अधिक नहीं लेना चाहिए, ठीक है। वसा जो है अगर बात करें तो वसा अम्ल दो प्रकार के होता है, एक संतृप्त, ठीक है, एक होता है संतृप्त। वसा अम्ल की बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है संतृप्त, संतृप्त है ना, ऐसा नहीं लिखा है, संतृप्त, ठीक है, एक होता है संतृप्त जैसे अगर हम लोग बात करें, और एक होता है असंतृप्त, असंतृप्त, ठीक है, असंतृप्त, ठीक है, एक असंतृप्त होता है। संतृप्त की अगर हम लोग बात करें तो सामान्यता पर यह ठोस होता है। जैसे अगर हम लोग बात करें तो मक्खन, ठीक है, जैसे बात करें तो मक्खन, सामान्यता पर मक्खन जो है वो ठोस होता है, ठीक है। इसके अलावा एक असंतृप्त होता है, यह मछली के तेल और वनस्पति तेल में मिलता है, ठीक है, मछली के तेल, वानस्पतिक तेल, वानस्पतिक तेल, ठीक है, तेल, इन सब में यह पाया जाता है, इन सब में यह पाया जाता है, ठीक है।
मोमबत्ती की लौ का बाहरी भाग नीला होता है क्योंकि यह संपर्क में आता है। क्वेश्चन नंबर 28, कहा जा रहा है लाइक में कमी क्यों करते हैं आप लोग, लाइक शेयर करते जाइए। कहा यह जा रहा है कि मोमबत्ती की लौ का बाहरी भाग नीला होता है क्योंकि यह संपर्क में आता है। क्वेश्चन नंबर 28, देखिए इसका सही आंसर होगा हवा के, ठीक है, ऑप्शन सी हवा के संपर्क में होता है, ठीक है। सुबह के समय यदि हवा में धुआं अधिक हो तो कोहरा भी अधिक होता है, क्यों? हवा में अब जो है ठंडे का समय आ रहा है, अब आप लोगों को ये दृश्य काफी देखने को मिलेगा, है ना। सुबह सुबह जब आप निकलेंगे तो बहुत लोग क्या करता है, गांव में देखेंगे तो गांव में लोग क्या करता है कि लकड़ी ये सब जला जला करके चौक चौराहे पर हर जगह और पूरा जो है वो धान वाला जला करके और बैठे रहते हैं, है ना। सब जितना जो झूठ बात है सब एक जगह बैठ करके और करते रहते हैं लोग। वो धुआं अगर ज्यादा है, ठीक है, हवा में धुआं की मात्रा ज्यादा है तो आप देखेंगे कि कोहरा भी अधिक हो जाता है, ठीक है, कोहरा भी अधिक हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि वायु में मौजूद जलवाष्प धुएं के कणों पर जमा हुआ होता है, ठीक है। वायु में जो जलवाष्प, जैसे ये वायु है और ये जलवाष्प है, ठीक है। अब ये जलवाष्प जो है वो धुएं के कणों पर जम जाता है। इधर से ये धुआं उठ गया, ठीक है, धुआं उठ गया। अब ये जो जलवाष्प है ना, इसी पर आकर के और बैठ जाएगा, तो ये कोहरा भी और अधिक हो जाता है, कोहरा भी और अधिक हो जाता है, ठीक है। अगला है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यक होती है, बताइए। हम्म, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? हवा, पानी, एंजाइम या खनिज की। देखिए इसका सही जो आंसर होगा एंजाइम की जरूरत होती है, है ना, एंजाइम की जरूरत होती है। अगर पानी नहीं है, पानी नहीं भी पियेंगे तो चलेगा, है ना। जैसे शादी विवाह ये सब में अगर हम लोग जाते हैं और खाना देख रहे हैं कि खत्म होने वाला है, तो पूरा जो है चार थाली ठूस लिया पूरा, और पानी है नहीं फिर भी ठूस लिया, बाद में खाएंगे तो बाद में पच जाएगा, बिना पानी के भी पच जाएगा, ठीक है। बिना एंजाइम के नहीं पचेगा। अमाशय के जठर रस में दो तरह के एंजाइम होते हैं, ठीक है। जठर रस में, जठर रस अमाशय में होता है, तो अमाशय के जठर रस में दो तरह के एंजाइम होते हैं, पेप्सिन और रेनिन, ठीक है। एक होता है पेप्सिन, पेप्सिन और एक होता है बाबू रेनिन, ठीक है। एक होता है रेनिन। अग्न्याशय रस में तीन तरह के एंजाइम होते हैं। अग्न्याशय रस जो होता है इसमें तीन तरह का होता है। एक होता है अग्न्याशय रस की अगर बात करें, अग्न्याशय है ना, अग्न्याशय रस की अगर हम लोग बात करें तो अग्न्याशय रस में तीन तरह के एंजाइम होते हैं। कौन कौन सा होता है? एक होता है ट्रिप्सिन, ठीक है, एक होता है ट्रिप्सिन होता है, एक कौन सा होता है, एक एमाइलेज होता है, एमाइलेज, ठीक है, एक एमाइलेज होता है, ठीक है, एक एमाइलेज होता है और एक लाइपेज होता है, ठीक है, एक लाइपेज होता है, ठीक है, एक लाइपेज होता है। छोटी आंत से निकलने वाली जो आंतरिक रस होती है उसमें पांच तरह के एंजाइम होते हैं, ठीक है। छोटी आंत से जो निकलने वाली होती है उसमें पांच तरह के होते हैं, इरेप्सिन होता है, माल्टोस होता है, सुक्रेस, लैक्टोज और लाइपेज होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला है कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में निम्न में से कौन सा शीतलक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है? थर्टी वन का आंसर होगा गलित सोडियम, ठीक है, ऑप्शन डी गलित सोडियम शीतलक के रूप में, ठीक है। सोडियम का आपेक्षिक घनत्व तो 0.97 होता है, ठीक है, 0.97 इसका आपेक्षिक घनत्व होता है, डेंसिटी होता है, ठीक है। सोडियम विद्युत का सुचालक होता है। हाइड्रोफाइट कहते हैं, हाइड्रोफाइट कहते हैं, हाइड्रोफाइट कहते हैं, बताइए। देखिए अभी तक 500 लाइक भी नहीं आया है। हाइड्रोफाइट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, एक जलीय पौधे को, ठीक है। हाइड्रो जहां पर भी आ जाए ना, समझ जाइए कि हाइड्रो किससे संबंधित है, जल से संबंधित है। फाइट ये मैक्सिमम जो है वो वनस्पति से, वनस्पति से संबंधित होता है। तो जल में जो वनस्पति होता है मतलब कि जलीय पौधे को हाइड्रोफाइट, ठीक है। एक एप्सम सॉल्ट का सूत्र है, एप्सम सॉल्ट का सूत्र है, बताइए, एप्सम सॉल्ट का सूत्र है। अच्छा ये बताइए कि साइंस इजी लग रहा है, आसान लग रहा है, समझ में आ रहा है आप लोगों को? थोड़ा सा फीडबैक भी दिया कीजिए कमेंट ये सब में कैसा लग रहा है और ये करने की जरूरत है, थोड़ा सा फीडबैक भी जरूर दिया कीजिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 33, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है। ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है, ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है, ठीक है, ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है।
हम्म, देखिए ब्रेन की बीमारी को इसका सेंसर होगा ईईजी टेस्ट से, ठीक है, ईईजी टेस्ट होता है। अभी मैं दिखाता हूं, ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ठीक है, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये ईईजी टेस्ट होता है, ठीक है। सेरिब्रम, गोलार्ध, बुद्धिमत्ता, याददाश्त, सचेतना, ठीक है, स्मृति ज्ञान, इन सब के लिए अगर मान लिया कि दिमाग में कोई भी बीमारी है, ठीक है, दिमाग में कोई भी बीमारी है तो ईईजी टेस्ट करवाना होता है, ठीक है। हम्म, अभी बहुत टाइप के क्वेश्चन आएंगे, अभी तो सात पार्ट ही हुआ है ना, अभी तो दो हज़ार प्रश्न करने हैं, अभी टॉपिक वाइज भी कराऊंगा, ठीक है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। देखिए ईईजी टेस्ट बेसेमर प्रक्रम से बनाया जाता है, बेसेमर प्रक्रम से बनाया जाता है। देखिए इसका सेंस होगा इस्पात बनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन सी इस्पात बनाया जाता है। इस्पात एलडी प्रोसेस और ओपन हार्ट प्रोसेस द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। हाइड्रोजन को आ, क्या कहा जाता है? भविष्य का ईंधन, ठीक है, भविष्य का, भविष्य का ईंधन, ठीक है, भविष्य का ईंधन इसी को कहा जाता है। भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को ही कहा जाता है। और जैसा कि हाइड्रोजन नीति भी अभी मोदी जी लेकर के आए हैं, ठीक है, हाइड्रोजन उत्पादन में बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। अमोनिया की बात करें तो अमोनिया का औद्योगिक पैमाने पर उत्पादन हैबर विधि से होता है, ठीक है, किस विधि से? हैबर विधि द्वारा अमोनिया का उत्पादन होता है, ठीक है। चलते हैं आगे। गैमिट की शुद्धता के नियम का प्रतिपादन किया था, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, ठीक है, सब क्लास होगा, सब क्लास होगा, बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा मेंडल, ठीक है, ऑप्शन बी। गैमिट की शुद्धता का नियम मेंडल ने दिया था। मेंडल ने प्रभाविता का नियम भी दिया था, लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है, प्रभाविता, प्रभाविता का नियम, प्रभाविता का नियम भी इनके द्वारा ही दिया गया था। परमाणु के नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की थी। परमाणु के नाभिक की खोज, ठीक है, रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था।
डायनामाइट बनाने में किस द्रव्य का प्रयोग किया जाता है? डायनामाइट बनाने में किस द्रव्य का प्रयोग किया जाता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 37, देखिए इसका सही आंसर होगा नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है, ऑप्शन ए नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अठारह ईस्वी में इसका आविष्कार किया गया था और अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा किया गया था, है ना, अल्फ्रेड नोबेल, अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा अठारह में इसका आविष्कार किया गया था। आइरिस का क्या काम होता है? आइरिस, आंखों में जो आइरिस होता है इसका क्या काम होता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 38, आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है ये आइरिस, ठीक है। आइरिस के बीच में एक होल होता है, छिद्र होता है, इसका इमेज लगाना मैं भूल गया, ठीक है, और इसी को कहते हैं पुतली, ठीक है, इसी को पुतली कहा जाता है, ठीक है। और यही जो पुतली होता है, यही जो पुतली होता है बाबू, जब आप किसी कमरे में जाते हैं, ठीक है, जब आप किसी कमरे में जाते हैं, अंधेरे कमरे में, बाहर से लाइट से अंधेरे कमरे में जाते हैं, तो कुछ देर तक कुछ भी नहीं दिखाई देता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि पुतली जो है वो फैल जाता है, ठीक है, फैल जाता है और धीरे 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 जो है वो सिकुड़ जाता है, तब धीरे धीरे आपको नजर आता है, ठीक है। आकाशगंगा की आकृति है, आकाशगंगा की आकृति है, बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा सर्पिलाकार, ठीक है, ऑप्शन बी सर्पिलाकार, ठीक है। सौरमंडल जिस मंदाकिनी का भाग है उसी को आकाशगंगा कहा जाता है, ठीक है। मैग्मा क्या है? मैग्मा क्या है? मैग्मा क्या है? क्वेश्चन नंबर 40, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, धरती के गर्भ में पिघला हुआ शैल, ठीक है। अब दिखाते हैं, देखिए ये है हमारी पृथ्वी, ठीक है, और पृथ्वी में जैसा कि आपको पता है कि पृथ्वी के अंदर पिघले हुए पदार्थ हैं, ठीक है, जो चट्टाने पिघले हुए फॉर्मेट में है और फॉर्म में है, और ये जो चट्टान पिघला हुआ है इसी में सारा तत्व भी होता है, बहुत सारे खनिज होते हैं, ठीक है। जब ये अंदर होते हैं, पृथ्वी के जब अंदर होता है ये, तो इसको कहा जाता है लावा, ठीक है। और ज्वालामुखी क्रिया के बाद जब ये पृथ्वी के सतह को ऐसे तोड़ करके और बाहर आ जाते हैं, ठीक है, तोड़ करके और बाहर आ जाते हैं और ऐसे बिखर जाते हैं। इसके बाद धीरे धीरे ठंड होकर के और यही पहाड़ पर्वत का निर्माण कर लेते हैं। इसमें बहुत सारे खनिज हम लोगों को मिलते हैं, ठीक है, खनिज मिलते हैं। जब ये अंदर है तो लावा कहलाता है और जब ये बाहर आ जाता है तो यही जो लावा है, सॉरी ये अंदर जब होता है तो मैग्मा कहलाता है, सॉरी मैं उल्टा बोल दिया, ठीक है, ये मैग्मा कहलाता है। और ये जब बाहर आ जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, लावा बोलते हैं, ठीक है, लावा बोलते हैं। जब अंदर होता है पिघला हुआ पदार्थ तो इसको मैग्मा कहते हैं, कभी कभी उल्टा भी बोला जाता है ना, तो मैग्मा। और जब ये बाहर आ जाता है तो इसी को लावा बोल देते हैं, ठीक है, इसको लावा बोलते हैं। और देखिए बाबू, यहां पर ये ज्वालामुखी क्रिया के दौरान आप देख रहे हैं कि लगातार ऐसे ये निकल रहा है, ठीक है, निकल रहा है, तो एक नली की भांति ये बन जाता है, ठीक है, ये एक नली की भांति बन जाता है। और ये जो मुंह है यहां से ऐसे चारों ओर फैल रहा है। अब ज्वालामुखी क्रिया जब बंद हो जाती है, जब बंद हो जाता है तो ये मुंह बड़ा सा ऐसे खोले हुए रहते हैं, ऐसे बड़ा सा मुंह खोले हुए रहता है, मतलब कि बहुत बड़ा होल, गड्ढा, ठीक है, इसको बोलते हैं क्रेटर, ठीक है, इसको बोलते हैं क्रेटर, ठीक है, इसको क्रेटर बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि ये इसमें ये लावा निकलना बंद हो गया, ठीक है, अब बरसात हुआ, पानी हुआ, ठीक है, अब पानी हुआ तो इस क्रेटर में पानी भर जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, झील बन जाएगा, ठीक है, झील बन जाएगा। झील किसको बोलते हैं, ऐसा पानी का भाग जो चारों ओर से स्थल खंड से घिरा हुआ हो, तो ये गड्ढा वाला में पानी भर जाएगा तो इसको झील बोलेंगे, इसी को बोलते हैं क्रेटर झील, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं क्रेटर झील, ठीक है। चलते हैं आगे। सूर्य तारों के उस परिवार से संबंधित संबंध रखता है जिसे कहा जाता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 41, देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, रेड जायंट इसको कहा जाता है। सूर्य हमारी पृथ्वी से 13 लाख गुना बड़ा है, ठीक है, पृथ्वी से 13 लाख गुना बड़ा, ठीक है, 13 लाख गुना बड़ा है। सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहां पर स्थित है? सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहां है? क्वेश्चन नंबर 42, देखिए इसका सही आंसर होगा चंद्रमा पर, ठीक है, सी ऑफ ट्रांक्विलिटी चंद्रमा पर है, ठीक है। देखिए चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति के अध्ययन के लिए चाहे भारत हो या कई देश हो, अपना अलग अलग रोवर भेजते हैं वहां पर स्टडी करने के लिए, ठीक है। अब अगर पूछा जाए कि इस स्टडी को, अध्ययन को, चंद्रमा का जो सतह है या चंद्रमा के अंदर का जो भाग है, ठीक है, स्टडी को क्या कहा जाता है, अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो सेलेनोलॉजी, ठीक है, सेलेनोलॉजी, ठीक है, इसमें चंद्रमा चंद्रमा के सतह और आंतरिक भाग का अध्ययन, आंतरिक भाग का अध्ययन, ठीक है, अध्ययन, ठीक है, तो ये चीज याद रखना है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है, ठीक है, इसको जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है चंद्रमा को, ठीक है। निम्नलिखित कणों में से कौन सा कण खून के श्वेत कणों में नहीं होता? खून के श्वेत कणों में इनमें से कौन नहीं होता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 43, देखिए एरिथ्रोसाइट ये डब्ल्यूबीसी में नहीं होता है, ठीक है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया भी था कि ये जो डब्ल्यूबीसी होता है ना, इसका आकार अमीबा की भांति होता है, ये अमीबा, ठीक है, इसका आकार जो है वो अमीबा की भांति होता है। अमीबा ऐसे ही ना बन जाता है, ठीक है, अमीबा कैसे भी बना दीजिए, ठीक है, ऐसे बना दीजिए, ऐसे बना दीजिए, अमीबा बन गया, है ना, ऐसे बना दीजिए, अमीबा बन गया। अमीबा का कोई फिक्स आकार जो है वो नहीं होता है, ठीक है। इसी प्रकार से होता है डब्ल्यूबीसी का आकार होता है, ठीक है। इसकी मृत्यु कहाँ होती है? मृत्यु इसकी होती है रक्त में, ठीक है, रक्त में इसकी मृत्यु होती है। जीवन काल एक से चार दिन तक का इसका जीवन काल होता है, ठीक है। रोग रोधक क्षमता बढ़ाना इसका काम है। हाथी का दिखने वाला दांत निम्न में से किसका रूपांतरण है? हाथी का दिखने वाला दांत, दो ऐसे बड़े बड़े बाहर जो ऐसे दिखते रहते हैं, वही कहा जा रहा है तो वो जो दांत है हाथी वाला किसका रूपांतरण है? देखिए इसका सेंसर है ऊपरी इंसीजर का, ठीक है, ऊपरी इंसीजर। प्रोटीन का पाचन शरीर के निम्न में से किस अंग में होता है? प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है बताइए। 45 का आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है, उदर में होता है। अब थोड़ा सा फास्ट करेंगे। सीसा युक्त पेट्रोल में निम्नलिखित में से क्या उपस्थित होता है? 46, देखिए इसका आंसर होगा टेट्राएथाइल लेड होता है। मायोपिया ग्रस्त आंख का संशोधन किया जाता है इससे, इसका आंसर होगा अवतल लेंस का प्रयोग करके, ठीक है, अवतल लेंस का प्रयोग करके, ठीक है। इस प्रकार के दोष जो होते हैं इसमें निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, इसको निकट दृष्टि दोष कहा जाता है, लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है, ठीक है। वह व्यक्ति जिसमें दोनों प्रतिरक्षी होते हैं पर कोई प्रतिजन नहीं होता है, किस ब्लड ग्रुप से संबंधित होता है? 48 ओ प्रकार। लेंज का नियम है 49 ऊर्जा संरक्षण का, अंडे में कौन सा विटामिन लगभग बिल्कुल नहीं पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर पचास, तो विटामिन सी अंडे में नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो ये था आज का पचास क्वेश्चन साइंस का। कल से बिल्कुल समय पर क्लास आएगा पाँच बजे, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा सेशन को जाते जाते, और हमारा Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और आप हमें अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए और उसमें BPSC कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है। शाम सात बजे फुल लेंथ टेस्ट बिल्कुल फ्री में आता है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आपसे बस एक कोड पूछा जाएगा क्लास को अनलॉक करने के लिए, जिसमें आपको लिखना है ए बी एच टेन, ये लिखिएगा तो बिल्कुल फ्री में क्लास अनलॉक हो जाएगा। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में। जाते जाते लाइक शेयर करते जाएंगे आप लोग, और Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है सभी वीडियो का, आप प्लेलिस्ट में जाकर के पीछे का वीडियो भी देख सकते हैं। तो मिल।